Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 8.3 से क्वेश्चन नंबर 10 करेंगे। What rate gives rupees 280 as interest on a sum of rupees 56,000 in two years. Question को एक बार फिर से देखिए। What rate gives rupees 280 as interest, वो क्या रेट होगा जो 280 रुपीज इंटरेस्ट दे देगा। यानी what rate आपसे पूछा है तो सिंपल समझ जाओ कि क्वेश्चन के अंदर आपको रेट पता नहीं है, रेट निकालना है। फिर गिव्स रुपीज 280 एज इंटरेस्ट, तो ये जो 280 है ये इंटरेस्ट है। On a sum of rupees 56,000, ये सम, सम का मतलब है ये वो पैसा है जो या तो लिया जा रहा है या दिया जा रहा है, तो ये क्या हुआ, ये प्रिंसिपल हो गया है 56,000। और इन टू इयर्स, तो ये जो टू इयर्स है ये हो गया है टाइम, टू इयर्स। यही तो चार चीजें होती हैं, प्रिंसिपल होता है, रेट होता है, टाइम होता है और इनसे इंटरेस्ट पता चल जाता है। अब यहाँ इन चार में से आपको रेट पता नहीं है तो रेट निकालना है, तो जो सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला होता है उसी से आपका ये रेट आ जाएगा। तो फॉर्मूला ये होता है principal into rate into time upon में 100, ये चीज इंटरेस्ट के बराबर होती है। बस इसी इक्वेशन के अंदर, इसी फॉर्मूले के अंदर जहां पे जो जो चीजें मुझे पता है वो मैं रख दूंगा तो मेरा रेट पता चल जाएगा। अब वैल्यू पुट कर देते हैं। प्रिंसिपल की जगह लिखना है 56,000, रेट, रेट तो हमें पता ही नहीं है, रेट ही तो निकालना है, तो रेट का आर एज इट इज छोड़ देंगे। टी, टी फॉर टाइम, ये दो साल है और नीचे 100 लिखना है और यहाँ पे आई, आई यानी कि इंटरेस्ट वो दे रखा है 280 रुपीज। बस अब कुछ जो सॉल्व हो रहा है उसे हम सॉल्व कर लेते हैं। लेफ्ट साइड में देखिए एक ज़ीरो एक ज़ीरो से कट गया, यहाँ पे नीचे का ज़ीरो इस ज़ीरो से कट गया। अब यहाँ पे आर मल्टीप्लाई टू और मल्टीप्लाई 560 है, मुझे यहाँ से आर की वैल्यू चाहिए। तो इक्वेशन का रूल होता है जिस भी वेरिएबल की वैल्यू चाहिए होती है उसे बिल्कुल अकेला छोड़ देते हैं और दूसरी तरफ इसके पास जो कुछ भी है उसे दूसरी तरफ ले जाते हैं। तो आर के पास यहाँ मल्टीप्लाई में टू है तो ये इधर जाके डिवाइड में लग जाएगा और यहाँ मल्टीप्लाई में 560 है, ये भी नीचे डिवाइड में लग जाएगा और यहाँ तो वन है, इसका तो लिखने की जरूरत ही नहीं है। बस अब जो कुछ भी इधर सॉल्व करके आएगा वो ही आपका रेट होगा। अब इधर सॉल्व कर लेते हैं, एक जीरो से एक जीरो कट गया, 28 और 56 आपस में कट रहे हैं, 28 वन ज़ार ट्वेंटी एट होता है और 28 टू ज़ार होता है 56। सॉल्व करके यहाँ पे ऊपर आ गया है वन और नीचे आ गया है टू टू ज़ार फोर, यानी वन अपॉन फोर, और ये वन अपॉन फोर परसेंट है क्योंकि रेट है ना, ये परसेंट में आ रहा है। चाहे तो आप इसे डेसिमल में भी बना सकते हैं, इसे डेसिमल में बनाने के लिए इसे आपको डिवाइड करना पड़ेगा, वन को फोर से डिवाइड करना पड़ेगा।
तो पॉइंट लगा के ज़ीरो लगाना पड़ेगा और फिर फोर टू ज़ार हो गया है एट, माइनस करके टू आ गया क्योंकि पॉइंट लगा हुआ है तो एक ज़ीरो लगा सकते हैं और ये फिर चला गया है फाइव पे पूरा का पूरा ट्वेंटी, तो zero point two five, zero point two five और ये परसेंट, तो रेट पता चल गया 0.25 परसेंट। इस तरह से ये जो P R T upon hundred is equal to interest, ये जो फॉर्मूला है ना, इसमें चार ही चीजें होती हैं। इन चार में से कोई भी तीन आपको दे दे तो चौथी आप निकाल सकते हैं सिंपल इक्वेशन को सॉल्व करके। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।